Hi friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम मार्केट में मिलने वाला सुंदर सा गुदगुदा पायदान घर पर ही बना के तैयार करेंगे फ्रेंड्स। आप इसको मशीन में भी धो सकते हैं और हाथ से भी इसको वॉश कर सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके से ये धुल भी जाता है और काफ़ी सुंदर होते हैं जो घर पे बने हुए पायदान होते हैं। गलीचा, कारपेट आप कुछ भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए मैं भी यहाँ पे पुराने कपड़ों से ही और इतना सुंदर सा कारपेट आपको बना के दिखाऊँगी। देखिए मैंने यहाँ पे बेस तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स जो इसका वीडियो था वो गलती से डिलीट हो गया, तो मैं आपको बताऊँगी कि मैंने इसका बेस कैसे तैयार किया हुआ है। देखिए मैंने इसमें नीचे की साइड से जो है चादर लगाई हुई है। जो चादर है ना वो ये फ्लोर की साइड से है और ऊपर वाली साइड से मैंने एक टावल लगाया हुआ है इसमें और साइड से मैंने साड़ी की लेस लगा के इसे पाइपिंग लगा के तैयार किया हुआ है। तो देखिए ये वाली जो चादर है मैंने अभी आपके साथ एक मैट शेयर किया हुआ था, काफ़ी सुंदर दरी मैंने आप, आप बनाई हुई थी पुरानी चादर से। तो देखिए इस तरीके से मैंने उसी में से ये ले लिया है और जो इसका बेस के लिए मैंने चादर का कपड़ा लिया हुआ है और ऊपर से मैंने ये वाला जो है ना ये टावल था तो ये मैंने ले लिया है। और ये देखिए मैं आपको बस बता के दिखा रही हूँ क्योंकि जो मेरा बेस है वो तो कंप्लीट हो गया है। तो इसमें से मैंने वो कट किया हुआ था। तो आपको इस तरीके से दो कपड़े ले लेने हैं। आप कोई भी कर्टन का कपड़ा ले सकते हैं, बेडशीट ले सकते हैं और दोनों को ना साथ में स्टिच कर लेना है। आपको पहले पिनअप कर लीजिए, उसके बाद उनको स्टिच कर लीजिए, उसके बाद हम उसमें पाइपिंग लगाएँगे। तो फ्रेंड्स देखिए साड़ी मैंने यहाँ पे ली है और साड़ी की पाइपिंग मैं यहाँ पे लगाऊँगी। तो अगर आपके पास पूरी लंबी साड़ी है ना तो आप पूरी ले लीजिए, क्योंकि मेरे पास एक टुकड़ा सा पड़ा था वो ही मैंने उसमें जॉइंट लगा लिया है। अब देखिए जो नीचे वाली साइड है ना वो मैं वहाँ से मैंने इसे रखा हुआ है और जो व्हाइट कलर का आपको कपड़ा दिख रहा है इसे मैं ऊपर वाली साइड से रखूँगी। तो नीचे वाली साइड से साइड से मैंने लेस इसमें स्टिच करना शुरू किया है और देखिए सिंपल सिंपल सीधे सीधे हमको स्टिच करना है इसमें और कुछ भी नहीं करना, पूरे कपड़े में आपको सीधे सीधे में स्टिच करना है। अब देखिए इसको जब आपका स्टिच हो जाए एक साइड तो दूसरी साइड आप इसको पलटेंगे और इस तरीके से पलटते हुए डेढ़ इंच की पट्टी आपको यहाँ पे निकालनी है। पाइपिंग देखिए कितनी सुंदर से ये बन जाती है और जो कोना है ना, कोना भी यहाँ पे कितनी फिनिशिंग के साथ बन जाता है। तो देखिए कुछ भी नहीं करना है और सीधे सीधे स्टिच करना है और एक साइड को हमने पहले स्टिच किया और दूसरी साइड को फोल्ड करते हुए इसे मोड़ लिया है। तो आप पाइपिंग किसी भी कपड़े से लगा सकते हैं, साड़ी से लगा सकते हैं, दुपट्टा पड़ा हो कोई सा भी, और पुराने कपड़ों से किसी से भी आप इसे बना सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ से नीचे की साइड से सिक्स इंच लिया है, जहाँ से मेरी पाइपिंग लगी हुई है, खत्म हुई है, वहीं से मैंने सिक्स इंच इसमें लिया हुआ है। तो देखिए चारों साइड से हमें इस तरीके से छः छः इंच पे निशान लगाना है। पूरे चारों साइड से हम इसमें निशान लगाएँगे छः छः इंच पे। और यहाँ पे छः छः इंच जब आपका पूरी साइड से मार्किंग हो जाती है तो उसमें आपको यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेनी है। सारे में एक बॉक्स आपका यहाँ पे बन जाएगा फ्रेंड्स। तो मेरा जो है ना यहाँ पे जो मार्किंग थी वो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए यहाँ पे लाइन जो है हम एक बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे जो कि बीचों बीच में हमारा आएगा और एक रेक्टेंगल मेरा यहाँ पे शेप बन जाएगा। तो देखिए रेक्टेंगल शेप इसमें बन गया है। I hope आपको ये दिखाई दे रहा होगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पे मार्किंग कर ली है और यहाँ पे मैंने लिया है एक कपड़ा और जो एक कपड़ा है ना, ये वेलवेट का कपड़ा है। आप इसकी जगह पे ट्राउज़र का ले सकते हैं या पुराना कंबल कोई पड़ा हुआ हो, बेडशीट पड़ी हो तो वो कुछ भी आप ले सकते हैं। तो देखिए इसी के बराबर ही हमें यहाँ पे कपड़ा लेना है। जो हमने रेक्टेंगल पीस कट किया हुआ था उसी के बराबर मैंने यहाँ पे एक ऊपर कपड़ा लिया है और इसे पिनअप कर देंगे और पिनअप करने के बाद हमें इसे स्टिच करना है। चारों ओर से इस कपड़े में स्टिच करेंगे और तीन से चार इंच के करीब इसमें हम गैप छोड़ेंगे, उसमें हमें स्टिच नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पे मैं इसे पिनअप कर लूँगी। पिनअप करने से होगा ये कि अच्छे से इसमें स्टिच हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसमें स्टिच कर लिया है और जो यहाँ पे मैंने गैप छोड़ा हुआ था ना, इसमें हमें छोटे छोटे से कपड़े के टुकड़े आपके पास कोई भी पड़े हो, जो सॉफ्ट कपड़ा हो टी शर्ट का पड़ा हो, ट्राउज़र पड़ा हो, देखिए जो मैंने कपड़ा इसमें लगाया हुआ था ना टावल का, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है फ्रेंड्स ये जो टावल था तो ये यूज़ में नहीं आ रहा था। तो देखिए मैंने इसमें इस इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़े करके इसके अंदर हमें भर लेना है। साड़ी आप ले सकते हैं, दुपट्टा पुराना पड़ा हो, बेडशीट हो, कुछ भी इस तरीके से छोटे छोटे कपड़े जो टुकड़े हैं ना, उन्हें हम इस तरीके से जब इसमें डालेंगे तो इसमें क्या होगा कि एक जगह पे इकट्ठा नहीं होगा और बिल्कुल भी गांठ नहीं बनेंगी और बिल्कुल सॉफ्ट सा गुदगुदा पायदान आप बना पाएँगे। अब देखिए मैं छोटे छोटे से टुकड़े और कर ले रही हूँ क्योंकि वो कम पड़ गए थे। अब बराबर बराबर आपको पूरे कॉर्नर में भी सारे में डालने हैं अच्छे से, कोनों में भी इसे फिल करना है और आप देख लीजिए आपको कहीं पर बीच में ऐसा लगता है कि यहाँ पे नहीं है तो वहाँ पे भी आप अच्छे से इसमें फिल कर दीजिए। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, जब ये आपका अच्छे से भर जाएगा तो आपको उतना ही इसमें फिल करना है जितना आप इसमें सिलाई लगा सकें। कहीं ऐसा ना हो कि आप बहुत ज़्यादा भर दें और उसके बाद उसमें सिलाई ना लगे। अब जो खुला हुआ साइड है उसे पहले स्टिच करना है, बंद कर देना है। उसके बाद देखिए हमें इस तरीके से इसमें डिजाइन बनाना है। आप अपने हिसाब से कोई भी डिजाइन इसमें बना सकते हैं। देखिए मैं इसमें तिरछी तिरछी सी सिलाइयाँ चला रही हूँ सीधे सीधे में और बिल्कुल तिरछी तिरछी सिलाइयाँ इसमें लगा रही हूँ। अब देखिए एक साइड से जब हमारी सिलाई कंप्लीट हो जाएँगी ना तो आपको दूसरी साइड से सिलाई लगानी है। यहाँ पे मैं एक डायमंड शेप क्रिएट करूँगी फ्रेंड्स। तो सीधे सीधे सिलाई जैसे हमने इस तरीके से लगाई हुई थी तो दूसरी साइड से भी हम ऐसे में तिरछी में सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ ऐसे ही आप लगानी है आपको।
ये देखिए तो कितना सुंदर है हमारा डिज़ाइन बन रहा है और जो हमारा गुदगुदा सा पायदान बन जाएगा और गद्दीदार देखिए आपको दिख रहा होगा कितना सुंदर लग रहा है जो बीच वाला इसमें बन रहा है ना गद्दीदार और इसमें जो डिज़ाइन क्रिएट हो रहा है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। तो आप भी इस तरीके से घर के पुराने कपड़ों से बना सकते हैं। ये देखिए, ये वाला यहाँ पे मेरा कंप्लीट हो गया है जो मैंने इसमें कपड़े डाले थे, अच्छे से स्टिच हो गए हैं। अब देखिए, अब हमें आगे क्या करना है, मैंने लिया है यहाँ पे पुराना टी शर्ट और स्वेटर पुराना हो आपके पास, ट्राउज़र हो, कुछ भी पुराना आप ले सकते हैं। तो देखिए, गरम अच्छे से, बहुत ज़्यादा गरम होते हैं, गुदगुदे से होते हैं, इस तरीके के जो कपड़े होते हैं गरम कपड़े तो इनसे बहुत अच्छे हमारे जो पायदान होते हैं वो बन के तैयार हो जाते हैं। फ्री ऑफ़ कॉस्ट आप इन्हें बना पाएँगे मार्केट के महँगे पायदानों से, जो मार्केट में बहुत ज़्यादा महँगे मिलते हैं। और देखिए बिल्कुल ज़्यादा नहीं वो टिकाऊ होते हैं। इस तरीके जो हम घर पे बनाएँगे ना तो आप बहुत ज़्यादा ये ज़्यादा टाइम तक चलते हैं। और देखिए इस तरीके से मैं जो इसकी पट्टी है ना, इसे पहले नीचे से काट लूँगी। उसके बाद जो पट्टी है वो थोड़ी सी हार्ड होती है। जो ऊपर वाला लेयर है ना, वो हमें चाहिए यहाँ पे। अब देखिए मैंने इसे बीच से कट नहीं किया हुआ है, पूरी गोलाई में ही मैं इसे काट ले रही हूँ। काटने के बाद आपको इसे जैसे मैं खींच रही हूँ ना, इसे आपको खींचना है। एक डोरी टाइप की आपकी यहाँ पे ये बन जाएगी। जो इधर उधर के जो कटे वाले हिस्से हैं ना, वो बीच में इंसर्ट हो जाते हैं, वो अंदर हो जाते हैं और एक डोरी सी आपकी यहाँ पे बन जाती है। आपको कोई ना कोई भी बता नहीं सकता कि यहाँ पे ये हमने टी शर्ट से बनाया हुआ है। और जब डोरी बन जाएँगी तो देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छी होती हैं ये डोरियाँ, स्ट्रेचेबल होती हैं। तो देखिए जितनी आपकी डोरी है ना, जब आप इसे खींचेंगे तो ये डबल हो जाती है फ्रेंड्स, क्योंकि खींचने से स्ट्रेच होती है तो ये डबल हो जाती है और काफ़ी ज़्यादा आपके पास जो कपड़ा है वो इकट्ठा हो जाता है। अब देखिए इस तरीके से इसे सारे खींच लेना है। आप क्या कर सकते हैं ना, सारे इकट्ठे एक बार में ही इन्हें जमा कर लीजिए हाथ में और सारे एक बार में ही खींच लीजिए। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा आपको इसमें मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। ये देखिए, देख रहे हैं ना आप, बिल्कुल डबल हो जा रहा है जो कपड़ा है खींचने से। और ये देखिए, और काफ़ी मज़बूत है ये। अब ये देखिए जो एक दूसरा वाला स्लिप्स था वो भी मैंने काट लिया है। तो सारा मैंने यहाँ पे काट लिया है और आपको उसके बाद काटने के बाद स्टिच कर, इसको स्टिच करना है, खींच लेना है अच्छे से। अब देखिए हमें यहाँ पे इसे स्टिच करना है। तो देखिए स्टिच कैसे करना है, जहाँ पे हमारी सिलाई है, सिलाई के ऊपर से ही हमें स्टिच करना है, क्योंकि हमारी जो सिलाई है ना वो दिखनी नहीं चाहिए, यहाँ पे पता ही नहीं चलना चाहिए कि हमने doormat बनाया कैसे है। अब देखिए यहीं से राउंड, देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, देखिए उंगली में इस तरीके से घुमा रही हूँ और देखिए ये गोल गोल से इस तरीके से घूमते हुए जैसे हम साड़ी में चुन्नट बनाते हैं बस उसी तरीके से हमको करते जाना है। और देखिए ये देखिए कितना सुंदर सा ये डिजाइन बन जाता है।
और इतना अच्छा फ्रेंड्स ये लग रहा है जो doormat है और बहुत ही सुंदर सा इसमें जो डिज़ाइन क्रिएट हो रहा है और इसमें ना ही कुछ मेहनत करनी है, ना ही कुछ मेज़रमेंट की ज़रूरत है आपको। ये देखिए इस तरीके से आपको सीधे सीधे बस इस तरीके से चुन्नट बनाते जाने हैं और सिंपल से स्टिच करता जाना है। जब आपका यहाँ पे एक बार ख़त्म हो जाता है जो ये कपड़ा है ना तो आप वहीं से दूसरा स्टार्ट कर दीजिए। आपको जॉइंट लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे आपका ख़त्म होएगा वहीं से आप इसको नेक्स्ट दूसरा स्टार्ट कर दीजिए। तो वन बाय वन आपको ये लगाते जाने हैं और आपका जो डिज़ाइन है वो बनता चला जाएगा। आपको बस कुछ नहीं करना फ्रेंड्स इसमें। सीधे सीधे आपको देखिए जैसे ही आपका वहाँ पे ख़त्म होता है तो आपको हाफ़ इंच का गैप छोड़ते हुए वहीं से दूसरा स्टार्ट कर देना है। तो ऐसे ही करते करते ही जो आपका doormat होगा वो कंप्लीट हो जाएगा और जो कॉर्नर है ना, वो कॉर्नर आपके थोड़े थोड़े से जो बच जाएँगे तो उन्हें भी आप इसी तरीके से डिज़ाइन बना के उसको पूरा फिल कर लीजिए। क्योंकि जब हम इसे बनाएँगे ना तो थोड़े थोड़े से कॉर्नर इसके बाहर कोने बच जाएँगे तो वो कोने भी आपको सारे कंप्लीट कर लेने हैं इसी इसी तरीके से बना के। देखिए, आप कोई सा भी कलर लगा सकते हैं अपने हिसाब से। मैं यहाँ पे येलो कलर लगा रही हूँ, इसके बाद मैं यहाँ पे दूसरा कलर लगाऊँगी। येलो कलर मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, ख़त्म हो गया था यहाँ पे। इसके बाद मैं इस पे ब्लैक कलर लगाऊँगी। मेरे पास जो ब्लैक कलर की टी शर्ट मैंने इसी तरीके से जैसे मैंने येलो कलर की की हुई थी ना काट के स्टेच की हुई थी तो वैसे ही मैंने येलो कलर को भी कर दिया। सॉरी, ब्लैक कलर की जो मेरे पास टी शर्ट थी, स्वेटर थी, उसे भी मैंने इसी तरीके से कर लिया है। तो आप देखिए यहाँ पे यही वाला जो प्रोसेस है वो हमें करते जाना है और हमें हमारा जो doormat होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। कितना इजी है फ्रेंड्स इसे बनाना। तो एक से डेढ़ घंटे या दो घंटे में ही आप इसे बना लेंगे, क्योंकि जो एक आइडिया मैंने आपके साथ इससे पहले शेयर किया हुआ था उसमें मैंने स्ट्रैप स्टिच किया हुआ था। डेढ़ से दो इंच के करीब स्ट्रैप काट के स्टिच किया हुआ था। उसके बाद हमें उसकी कटिंग करनी होती है। और देखिए इसमें कोई भी कटिंग का झंझट नहीं है, आपको सीधे सीधे स्टिच करना है और जो आपका doormat है वो बन जाएगा। और जिसको थोड़ी बहुत भी सिलाई आती है ना वो इसे बना लेगा आराम से। अब देखिए इसका फाइनल लुक है, कंप्लीट हो गया। और देखिए जो ऊपर को छोटे छोटे से इसमें आपको दिख रहे हैं ना ऊपर उठे हुए टुकड़े, तो उन्हें आपको कटिंग कर लेना, क्योंकि जहाँ से हमने दूसरा कपड़ा ज्वाइंट किया था वहाँ पे ये थोड़ा सा जो बच जाता है वही ये यहाँ पे इकट्ठा हो हो गया है जो ऊपर ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। बाकी कुछ भी नहीं है, थोड़े थोड़े से जो दिखाई दे रहे हैं उसकी आपको कटिंग करके निकाल लेना है। देखिए सुंदर सा doormat हमने यहाँ पे बना लिया है बिना मेहनत के, ज़ीरो बजट में, और हमारा एक भी पैसा इसमें खर्च नहीं हुआ। बैक साइड से भी आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ रेडी हुआ है। और जो बेडशीट हमने लगाई हुई है कॉटन की है, देखिए पास से मैं आपको दिखा रही हूँ कितना फिनिशिंग के साथ गद्दीदार गुदगुदा पायदान और जो डिजाइन है देखिए कितना सुंदर लग रहा है। डिजाइन मार्केट में आपने इसी तरीके के पायदान देखे होंगे जो बहुत महँगे मिलते हैं फ्रेंड्स, इसका मेज़रमेंट भी मैं आपको बता देती हूँ। इसकी जो लंबाई है वो थर्टी इंच है और जो इसकी चौड़ाई है वो ट्वेंटी थ्री इंच है। तो फ्रेंड्स, ये बन के तैयार हो गया। आप भी बना सकते हैं पुराने कपड़ों से इसी तरीके से सुंदर सुंदर से doormat. बहुत सारे doormat मैंने आपको शेयर किए हैं। I hope आपने देखे होंगे। आई अगर नहीं देखे हैं तो आप जा देख सकते हैं। मैंने कारपेट, मैट, कालीन आपको सब मैंने शेयर किए हुए हैं फ्रेंड्स, और बिल्कुल इजी तरीके से मैंने आपको वो बताए हुए हैं। इससे पहले मैंने आपको जो मैट शेयर किया हुआ था वो भी पुरानी बेड बेडशीट से मैंने बनाया हुआ था और बहुत ही अच्छा वो बना हुआ था, काफ़ी मजबूत है और सुंदर सा डिजाइन बनाया था फ्रेंड्स। तो एक बार आप जाके ज़रूर देखिएगा चैनल पर जाके। अगर आप मुझे कमेंट करके बोलेंगे तो मैं आपको लिंक भी शेयर कर दूंगी। जो इस तरीके के जो घर पे बने हुए doormat होते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वॉशेबल होते हैं होते हैं और आप इन्हें मशीन में धो सकते हैं, हाथ से धो सकते हैं, कैसे भी आप इन्हें धो सकते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने नियर और डियर में शेयर जरूर कीजिए। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.